Hello friends, welcome to Divya Ayurvedic centre BAMS. Friends, आज हम पढ़ने वाले हैं bhaisajya kalpana. ठीक है, भैषज रसशास्त्र एवं bhaisajya kalpana इस तरह से हमारा एक सब्जेक्ट है जिसके दो पेपर होते हैं, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन में हम रसशास्त्र को पढ़ते हैं और पेपर टू में हम bhaisajya kalpana को पढ़ते हैं। ठीक है, दोनों पेपर मिला के दोनों हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होते हैं। आपको पासिंग मार्क्स के लिए दोनों को मिला के हंड्रेड मार्क्स लाना होता है। ठीक है, अगर दोनों को मिला के आपके हंड्रेड मार्क्स हैं तो आप इस सब्जेक्ट में पास हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं bhaisajya kalpana को। इससे पहले हम रसशास्त्र को भी अलग से पढ़ रहे हैं, उसी तरह हम bhaisajya kalpana को भी हम अलग से पढ़ेंगे बिल्कुल ही, ठीक है, एक अलग सब्जेक्ट की तरह। तो इसके syllabus में हम एक एक पॉइंट करके कंप्लीट syllabus को पूरा करेंगे। आज इस लेक्चर में हम syllabus का फर्स्ट पॉइंट पढ़ने वाले हैं जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है और 2021 में इसका क्वेश्चन भी आया था, शायद सीसीएस यूनिवर्सिटी का वो क्वेश्चन था। ठीक है, तो हम क्या देखेंगे इसमें कि history and chronological development of bhaishajya kalpana, अर्थात bhaisajya kalpana का इतिहास क्या है और bhaisajya kalpana का kramik vikas, यानी दोनों एक ही बात हैं। इतिहास और kramik vikas का मतलब हो गया कि प्राचीन काल से आज तक किस तरीके से bhaisajya kalpana का विकास हुआ है, इसको हमें बताना है। दूसरा, हमें कॉन्सेप्ट ऑफ औषध और भेषज को भी देखना है, यानी औषध और भेषज में क्या अंतर है बेसिकली और दोनों क्या होते हैं, तो ये हम देखेंगे आज इस लेक्चर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं friends ये लेक्चर। friends, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे और अगर आपको इस इससे नॉलेज मिलती है तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और हो सके तो चैनल को शेयर ज़रूर करना अपने friends में और सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आप नए हैं तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा पॉइंट क्या है, हमारा टॉपिक है bhaisajya kalpana का इतिहास या फिर bhaisajya kalpana का kramik vikas. एग्जाम में दोनों तरह से कोई सा भी क्वेश्चन आ सकता है कि bhaisajya kalpana का इतिहास बताइए अथवा bhaisajya kalpana का kramik vikas बताइए, तो आपको लिखना यही है। तो अगर ये क्वेश्चन पेपर में आ जाता है कि bhaisajya kalpana का kramik vikas बताइए, तो हमें स्टार्ट कैसे करना है देखेंगे। सबसे पहला पॉइंट आपको लिखना है कि सभी इतिहासकार ज्ञान विज्ञान का विकास वेदों से ही स्वीकार करते हैं, यानी कि वेद जो हमारे हैं, आपको पता होगा कि हमारे जो सबसे प्राचीन ग्रंथ हैं वो हमारे वेद हैं। ठीक है, तो इसलिए हम वेदों से स्टार्ट कर रहे हैं, सबसे पुराने से। तो सभी इतिहासकार ज्ञान विज्ञान का विकास वेदों से ही स्वीकार करते हैं, इसीलिए bhaisajya kalpana का भी इतिहास जो है वो वैदिक काल से ही माना गया है। यानी कि bhaisajya kalpana के के बारे में वैदिक वेदों में भी हमें देखने को मिलता है। यानी कि जो bhaisajya kalpana है उसकी स्टार्टिंग कहाँ से स्टार्ट हो गई थी, तो हमारे वेदों से। ठीक है, यानी जो हमारा वैदिक काल सबसे प्राचीन काल था, तब से ही इसकी जो इतिहास है यानी कि इसकी शुरुआत है वो हो चुकी थी।
तो आइए समझते हैं किस तरीके से। तो हमारे जो वेदों में बताया गया है कि पत्थर या दांतों के द्वारा पीसे गए द्रव्य का स्वरूप कल्क कहलाता है। यानी कि जो भी हम पत्थर से पीसते हैं या हम पत्थर से ना पीस के दांतों से चबाएं तो दोनों एक ही बात होती है, और उससे जो द्रव्य बनता है वो क्या कहलाता है, कल्क कहलाता है। तो संभवतः आदि मानव ने भी अपनी भूख शांत करने के लिए वनस्पतिक द्रव्यों को दांतों से चबाया होगा और यही मौलिक रूप से कल्क कल्पना का प्रारंभ है। तो यानी कि अगर हम किसी भी द्रव्य को लेके पत्थर से पीस देते हैं तो उससे जो उसका स्वरूप बनता है वो कल्क कहलाता है। इसी तरह से अगर हम कोई चीज़ दांतों से चबा चबा के कूच के उसको हम जो स्वरूप बनेगा द्रव्य का वो भी क्या कहलाएगा, कल्क कहलाएगा। दोनों में कोई अंतर नहीं है। इसी प्रकार इन द्रव्यों के रस को भी अगर हम असूचित किया होगा, असूचित मतलब हो गया कि चूसा होगा, तो इसी प्रकार इन द्रव्यों के रसों को भी असूचित यानी चूसा होगा, तो स्वरस कल्पना का स्वरूप माना गया है। यानी स्वरस क्या होता है, किसी चीज़ को चूस कर या उसको बिल्कुल मतलब दबाकर उसमें से जो रस निकाला जाए तो उसको स्वरस कल्पना कहते हैं। तो यहाँ पर वही बताया गया है कि जो हम आजकल किसी भी द्रव्य को लेकर उसमें से अगर हम रस निकालते हैं उसे दबा के, तो उसी तरीके से पहले के ज़माने में जो आदि मानव थे वो भी किसी भी फल या फिर किसी भी द्रव्य को चूस कर उसमें से जो रस निकालते थे, तो ये दोनों क्या हैं, स्वरस कल्पनाएं हैं। यानी कि उस ज़माने में इस तरह से स्वरस कल्पनाएं बनती थी कि चूस के, और आज के ज़माने में कैसे हम बना रहे हैं अलग-अलग आधुनिक तरीकों से। तो फिर अगला क्या है, bhaisajya kalpana. bhaisajya kalpana का मूलभूत आधार क्या है, पंचविध कषाय कल्पना। यानी कि पंचविध कषाय कल्पना जो है वो bhaisajya kalpana का मूलभूत आधार है। यानी हम bhaisajya kalpana जो है वो पूरी डिपेंड करती है किसके ऊपर, पंचविध कषाय कल्पना। ठीक है, आप ये मान के चलना, आगे हम पढ़ेंगे कि पूरी bhaisajya kalpana क्या है, तो पूरी bhaisajya kalpana आपका पंचविध कषाय कल्पना है। ठीक है, यानी कि मेनली हम सिर्फ कल्पनाओं के बारे में इस सब्जेक्ट में पढ़ते हैं bhaisajya kalpana में, तो इसका आधार ही क्या है, पंचविध कषाय कल्पना। और पंचविध कषाय कल्पना का मूलभूत आधार क्या है, कल्क और स्वरस कल्पना। ठीक है, यानी कल्क और स्वरस कल्पना जो है वो पंचविध कषाय कल्पना का आधार है। इसी में ही सभी कल्पनाओं का समावेश हो जाता है। ठीक है, यानी जितनी भी कल्पनाएं हैं वो कल्क और स्वरस कल्पना में ही समाहित हो जाती हैं। और जो इस कल्क और स्वरस कल्पना है वो किसका आधार फिर बन जाती है, पंचविध कषाय कल्पना का, क्योंकि सारी कल्पनाएं इन्हीं दो में निहित हैं। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं कि हम bhaisajya kalpana जो है उसका kramik vikas किस तरह से हुआ है। तो अलग-अलग कालों के हिसाब से हम बताएंगे कि bhaisajya kalpana का विकास किस तरह से हुआ है। यानी वैदिक काल में कितना विकास हो रखा था bhaisajya kalpana का, फिर संहिता काल जब आया तो उसका कितना विकास और ज़्यादा हो गया, तो इस तरह से हम बताएंगे। तो आप क्या लिखेंगे, bhaisajya kalpana का kramik vikas निम्न कालों में विभक्त किया गया है।
सबसे पहला है वैदिक काल, दूसरा है संहिता काल, तीसरा है मध्यकाल और चौथा है हमारा आधुनिक काल। ठीक है, आधुनिक काल तो हमारा सबसे आधुनिक हो गया, यानी कि हमें बताना है वैदिक काल में कितना विकास था bhaisajya kalpana का, संहिता काल आते आते कितना विकास हो गया, और मध्यकाल में bhaisajya kalpana का कितना विकास हुआ, और आधुनिक काल में इसका कितना विकास हो चुका है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे वैदिक काल। वैदिक काल में क्या था? विश्व के प्राचीनतम साहित्य वेदों में, यानी सबसे प्राचीन जो हमारा साहित्य है वो क्या है? वेद हैं। तो उसमें औषध तथा आहार द्रव्यों का वर्णन मिलता है, यानी कि वेदों में भी हमारे आहार द्रव्यों का वर्णन मिलता है, औषधों का वर्णन मिलता है तथा इसमें औषध उत्पत्ति का भी वर्णन मिलता है। इस युग में 107 औषधियों की उत्पत्ति देवताओं द्वारा हुई। इनसे हजारों सैकड़ों बार रोगी को रोग मुक्त किया गया, यानी कि वैदिक काल में यानी वेदों में भी हमारे bhaisajya kalpana का जो वर्णन है वो मिलता है। ठीक है, अगला है ऋग्वेद के औषधि सूक्त तथा अन्य वेदों में अनेक औषधियों का वर्णन मिलता है, जिनमें सोम को प्रमुख औषधि माना गया है। अर्थात सोम नामक जो औषधि है उसको औषधियों का राजा कहा गया है। ठीक है, तो अब हम वैदिक काल में एक ऋग्वेद, आपको पता होगा यजुर्वेद, ऋग्वेद, ऐसे करके हमारे वेद होते हैं। तो ऋग्वेद में हमें औषधि का वर्णन मिलता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पर बता दिया क्या कि वेदों में हम बस ये बताना चाह रहे हैं कि वेदों में भी bhaisajya kalpana था, यानी वैदिक काल में भी bhaisajya kalpana की शुरुआत हो चुकी थी। ठीक है, तो ऋग्वेद में क्या बताया है कि औषधि सूक्त तथा अन्य वेदों में भी अनेक औषधियों का वर्णन मिला था हमें, जिनमें जो सोम था उसको प्रमुख औषधि माना गया था और इस औषधि को हमने औषधियों का राजा कहा था। किसको? तो सोम को। तो ऋग्वेद के नवम मंडल में सोमरस का वर्णन मिलता है, जबकि इसकी निर्माण विधि का वर्णन वेदों में नहीं मिलता। यानी कि सोमरस का वर्णन तो है लेकिन उसको बनाते कैसे हैं इसका वर्णन नहीं है। लेकिन उस समय में भी लोग सोमरस का निर्माण तो करते ही होंगे, क्योंकि अगर उसका वर्णन है उपयोग का, तो जब तक निर्माण नहीं करेंगे तब तक उसका उपयोग कैसे करेंगे, तो यानी कि उसका निर्माण भी होता ही होगा। ठीक है, तो चोट से बने घाव के लिए सिलाची यानी लाक्षा को अचूक औषधि कहा गया है। किसमें? ऋग्वेद में, यानी कि ऋग्वेद में औषधियों के बारे में बताया गया है। दूसरा हमारा है फिर अथर्ववेद। अथर्ववेद में किस तरह से औषधियों के बारे में बताया गया है, किस तरह से bhaisajya kalpana का वर्णन मिलता है, इसको हम पढ़ेंगे। तो अथर्ववेद में विष को जल में घोलकर देने को कहा गया है। इसमें संभवतः शीतल जल का प्रयोग होता है, इसलिए यह शीत कल्पना है। कुल मिला के हमें कल्पनाएं बतानी है। ठीक है, यानी अब मैंने बता दिया पूरा bhaisajya kalpana क्या है। देखो आप उसमें नाम में ही कल्पना आ रहा है, यानी कि हम इसमें सारी कल्पनाओं को पढ़ते हैं। तो हम इसका अगर हम विकास बता रहे हैं तो हम कल्पनाओं के ही आधार पे बताएंगे। ठीक है, कि कितने कौन कौन सी कल्पनाएं बनती थी उस ज़माने में, किस तरह से ये कल्पनाएं मौजूद थी जो आज हैं, तो इस तरह से हम उसका विकास बताएंगे। तो अथर्ववेद में यही बताया है कि विष को शीतल जल में हमें घोल कर देना है और इसको हम क्या कहते हैं, शीत कल्पना कहते हैं। अथर्ववेद में अंजन का भी उल्लेख है तथा विष को तेल में पकाकर देने का उल्लेख है, जो स्पष्ट रूप से स्नेह कल्पना है। ठीक है, इस प्रकार समस्त उदाहरणों से यह निष्कर्ष निकलता है कि bhaisajya kalpana की समस्त कल्पनाओं की उत्पत्ति या उनका ज्ञान वैदिक काल में विद्यमान था। यानी कि हमने बता दिया कि वैदिक काल से ही शुरुआत हो चुकी थी bhaisajya kalpana की। bhaisajya kalpana उस टाइम पे भी उपस्थित था या उसका उपयोग हो रहा था और रोगी उससे रोगमुक्त हो रहा था। अर्थात वैदिक काल bhaisajya kalpana का प्रारंभिक काल था, यानी कि स्टार्टिंग पॉइंट जो है वो क्या था, bhaisajya kalpana का वैदिक काल। दूसरा हम देखेंगे अब संहिता काल। संहिता काल में किस तरह से इसका वर्णन मिलता है, किस तरह से इसका विकास हुआ, तो ये हम देखेंगे। आयुर्वेद में चरक संहिता, सुश्रुत संहिता एवं काश्यप संहिता आदि ग्रंथों में विभिन्न प्रकार की भैषज भैषज्य कल्पनाओं का उल्लेख मिलता है। यानी संहिता काल क्या था, जब संहिताएं लिखी गई थी तो चरक संहिता, सुश्रुत संहिता जो थी उनमें bhaisajya kalpana का वर्णन अच्छा खासा है। अब हम देखेंगे चरक संहिता में किस तरह से इसका वर्णन मिलता है। तो आयुर्वेद में सर्वोपरि है क्या, चरक संहिता, जिसके सूत्र स्थान के द्वितीय अध्याय में बत्तीस यवागु और तृतीय में बत्तीस चूर्ण प्रदेह का वर्णन मिलता है। तथा अब चूर्ण क्या है ये आप देखना, ये कल्पना है, आगे हम पढ़ेंगे, ठीक है। और चतुर्थ अध्याय में मधुर, अम्ल, कटु, तिक्त, कसाय एवं कसाय, इन पांच कसाय योनियों का वर्णन भी किया गया है। किसमें, चरक संहिता में। तो चरक संहिता में भी किसका वर्णन मिलता है हमें, कल्पनाओं का। फिर सुश्रुत संहिता की बात करें अगर, तो चरक के पश्चात प्राचीनता के क्रम में सुश्रुत संहिता का स्थान है। इसमें छह प्रकार की मौलिक कल्पनाएं मानी हैं, क्षीर, स्वरस, कल्क, क्वाथ, शीत और फांट। यानी सुश्रुत संहिता ने भी पांच तरह के हमें क्या बताए हैं, कल्पनाएं बताई हैं। यानी कल्पनाएं सुश्रुत संहिता में भी वर्णन है, अर्थात वहां पर भी मौजूद था क्या, bhaisajya kalpana. लेकिन क्षीर कल्पना का स्वरस में समावेश हो जाने से इसको छठी कल्पना मानना उचित नहीं है, ठीक। तो देखेंगे अब काश्यप संहिता में किस तरह से कल्पनाओं का वर्णन है। तो का, आचार्य काश्यप ने सात मौलिक कल्पनाएं माना है, जिसमें चूर्ण एवं अभिसव यानी कि मध्य कल्पनाओं का पंचविध कसाय कल्पना में समावेश हो जाता है। अतः चरक वाली जो पंचविध कसाय कल्पनाएं हैं वही मौलिक कसाय कल्पनाएं हैं, ठीक है। आचार्य वाग्भट द्वारा रचित ग्रंथों में भी इन्हीं पांच कल्पनाओं को मौलिक कसाय कल्पना माना है। अब हमने यहाँ तक संहिता काल में देख लिया है किस तरह से विकास हुआ है, ठीक है। आगे हम देखेंगे मध्यकाल में। मध्यकाल में किस तरह से हुआ है इसको देखते हैं। संहिता काल के पश्चात मध्यकाल में खनिजों पर धातुवादात्मक क्रियाओं का वर्णन हुआ है। इसको थोड़ा सा आप याद कर लेना। संहिता काल के बाद जो मध्यकाल आया उसमें क्या हुआ कि खनिजों और धातुओं का उपयोग बताया गया है कि उनकी किस तरह से हम उनका उनके स्वरूप में चेंज करके हम अपने यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो मध्यकाल में इन चीज़ों के बारे में बताया गया, जैसे कि अपना बहुत सारे रसशास्त्र में भी वर्ग दिए हुए हैं ना, तो उस तरीके से इसमें बताया गया है। जिसमें इस काल में खनिज द्रव्यों की bhaisajya kalpana का विकास हुआ, यानी कि जो खनिज द्रव्य हैं उनसे किस तरह से हम कल्पनाएं कल्पनाओं का निर्माण करते हैं और फिर उसका उपयोग करते हैं, इन चीज़ों के बारे में बताया गया। जिसमें खनिज द्रव्यों का शोधन, मारण, सत्वपातन, द्रुति, पारद संस्कार तथा अनेक औषधीय कल्पनाओं का विकास हुआ। इस काल में चिकित्सा दृष्टि से खनिज द्रव्यों की भस्में यानी भस्म बनाई जाती थी, कैसे? पका के, ठीक है, खूब सारा अग्नि का देते थे जिससे कि भस्म में बनाई जाती थी। द्रुति, सत्वपातन, भस्म, रस, सिंदूर, परपटी और कोपी पक्क रसायनों का निर्माण प्रारंभ हो गया। ये सारी चीज़ें हम आगे पढ़ेंगे, आप घबराना मत। ये सिर्फ नाम में बताएं कि किस तरह से विकास हुआ है, ठीक है, किस तरह पहले भस्में नहीं बनती थी अब बनने लगी हैं। कोपी पक्व रसायन पहले नहीं बनते थे अब ये भी बनने लगे हैं, तो यानी विकास हो गया है ना हमारे इस bhaisajya kalpana में, तो वही बताया जा रहा है। बाकी आगे आपको सारी चीज़ें पढ़नी है। रस औषधियों के गुणों के कारण रस चिकित्सा को श्रेष्ठ माना जाने लगा है, ठीक है। अब हम फाइनली देखते हैं कि आज के युग में कितना विकास हो चुका है bhaisajya kalpana का। तो सोलहवीं शताब्दी के बाद आधुनिक काल, इस काल में भाव प्रकाश, भैषज्य रत्नावली, आयुर्वेद आयुर्वेद सार संग्रह आदि ग्रंथ लिखे गए। इन सभी ग्रंथों में चूर्ण, क्वाथ, आसव, अरिष्ट, घृत, तैल आदि कल्पनाओं का उल्लेख वर्णन किया गया है, ठीक है, उल्लेख या वर्णन किया गया है। भारतीय आयुर्वेद योग संग्रह यानी ए एफ आई भारत सरकार द्वारा प्रकाशित ग्रंथ है, जिसमें कल्पनाओं के प्रधान योगों का वर्णन किया गया है। यह अंग्रेजी एवं हिंदी दोनों भाषाओं में प्रकाशित है। गुजरात सरकार द्वारा भी भेषज संहिता प्रकाशित की गई है, यानी कि अब सरकार भी इसमें इंटरेस्ट लेने लगी है, वह भी आयुर्वेद को आगे बढ़ा रही है, इन कल्पनाओं को आगे बढ़ा रही है, इन कल्पनाओं की जानकारी दे रही है और इसमें विभिन्न प्रकार के परिवर्तन भी कर रही है, जो लोगों के अंदर जागरूकता कर रही है और इनके विकास के लिए काम कर रही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें आज के आप आधुनिक काल में लिख सकते हैं। वर्तमान में औषधि निर्माता कंपनियां विभिन्न प्रकार के चूर्ण, वटी, अवलेह, भस्म, टूथपेस्ट, सिरप, लेप, एनिमा, शैम्पू, क्रीम, ऑइंटमेंट कल्पनाओं को वर्तमान और समयानुसार निर्माण कर बेच रहे हैं, ठीक है। तो आपको कुल मिला के आज मैं यही सब बता देना है कि किस तरह से नई नई औषधियाँ बनने लगी हैं, मतलब नए नए कल्पनाएं बनने लगी हैं, ठीक है, क्या नए नए वटी चूर्ण ये सब बनने लगे हैं, कितने सारे चूर्ण क्रीम ये सब आने लगे हैं, शैम्पू, तो ये सारे क्या होते हैं, आयुर्वेदिक होते हैं, ठीक है। तो इन्हीं सब चीज़ों के बारे में आपको बता देना है। अब हमारा ये जो पूरा होता है kramik vikas, अब हम थोड़ा सा देखेंगे कि औसत और भेषज में क्या अंतर है, ठीक है, और ये दोनों बेसिकली होते क्या है। तो आपको एरो दिख रहा होगा, तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं कि औसत एवं भेषज दोनों पर्याय हैं एक दूसरे के। क्यों? क्योंकि दोनों का प्रयोजन रोग को दूर करना ही है, तो यानी कि दोनों हैं एक ही, लेकिन थोड़ा बहुत दोनों में अंतर है, उसको हम देखेंगे, ठीक है। तो औषध और भेषज, औषध क्या होता है? तो दीपन, पाचन आदि द्रव्यों का संयोग करके रोग का शमन करना औषध कहलाता है, और बलि, होम, व्रत, तप द्वारा जो रोगों का शमन करते हैं उसको हम भेषज कहते हैं। शारीरिक एवं मानसिक व्याधियां जो होती हैं उनका हम उपचार औषध के द्वारा करते हैं, और विशेष रूप से जो मानसिक व्याधियां होती हैं उनका उपचार हम भेषज से करते हैं, ठीक है। यानी औषध से तो हम मेनली शारीरिक और मानसिक दोनों व्याधियों का उपचार करते हैं, लेकिन भेषज से हम मेनली मानसिक औषधियों का ही उपचार करते हैं।
ठीक है, तीसरा पॉइंट है कि <clears throat> औषध जो है वो प्रत्यक्ष चिकित्सा है, यानी आप देख सकते हैं कि किस तरह से औषध का प्रयोग किया जा रहा है। लेकिन जो भैषज्य है वो अप्रत्यक्ष चिकित्सा है, यानी अगर आप देखा जाए होम कर रहे हैं तो वो किस तरह से शक्ति जाके जो वो है पेशेंट है उसको ठीक कर रही है, इसको हम नहीं देख सकते, तो वो अप्रत्यक्ष चिकित्सा कहलाएगी। इसके बाद औषध में फोर्थ जो है पॉइंट, उसमें हम देखेंगे जिसमें रस होता है वह औषध कहलाता है, और जो भिषक विज्ञान को जानता है, रोगियों के लिए हितकर है, वो भैषज्य है। ठीक है, यानी कि इसमें रस औषधियों का उपयोग होता है औषध के अंदर, और भैषज के अंदर जो जानता है विज्ञान को उसी को ही हम भैषज्य मान रहे हैं। वो अपनी शक्ति के द्वारा पेशेंट को ठीक कर रहा है अपने माइंड के, अपने ज्ञान के अनुसार काम करके। इसके बाद औषध जो होता है वो औषधि से पीड़ा को दूर किया जाता है, और भैषज में भेषज से रोग भय को दूर किया जाता है, यानी कि औषधि देकर हम जो पेशेंट है उसके पीड़ा को हर लेते हैं, पीड़ा को कम कर देते हैं। लेकिन भैषज लोग क्या करते हैं कि जो डर था रोग का उसको दूर करके, ठीक है, पेशेंट को ठीक करते हैं। तो इस तरह से हमने देखा औषध क्या है और भैषज क्या है, दोनों में क्या अंतर है। तो यहाँ पे हमारा syllabus का जो फर्स्ट पॉइंट था वो हमारा कंप्लीट हो चुका है। अगली वीडियो में हम इसका सेकंड पॉइंट यानी फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ bhaisajya kalpana पढ़ेंगे। वैसे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है सेकंड पॉइंट, लेकिन हम देख लेंगे, क्या पता एग्जाम में आ ही जाए, कुछ कह नहीं सकते। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में friends. इसको आप उतना ही प्यार देना जितना बाकी वीडियो को दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.